दोस्तों, आज मैं आपसे LAL KITAB के बहुत ही अचूक टोटकों के बारे में बात करूंगी, जिनको करके आप अपनी ज़िंदगी को बदल सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं अपने बारे में बता देती हूँ। नमस्कार दोस्तों, मैं वीना गौतम। कैसे हैं आप सभी? आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। चलिए अब LAL KITAB के अचूक टोटकों के बारे में मैं बात करती हूँ, उनके उपायों को मैं शेयर करती हूँ। अगर किसी को हाई ब्लड प्रेशर है या डिप्रेशन है तो उसके उपाय करने के लिए इतवार की रात को सोते समय अपने सिराने की तरफ 325 ग्राम दूध रख लीजिए। सोमवार को सुबह उठकर सबसे पहले इस दूध को किसी कीकर या पीपल के पेड़ को अर्पित कर दें। दोस्तों, यह उपाय आपने 5 इतवार को लगातार करना है। यदि किसी को हाई ब्लड प्रेशर या डिप्रेशन है तो लाभ अवश्य होगा। कई लोगों को माइग्रेन या आधी सीसी का दर्द होता है, उसके लिए बहुत ही अचूक उपाय है जिसको करके आप इस समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। सुबह सूरज उगने से के समय एक गुड़ का डाला लेकर किसी चौराहे पर जाकर दक्षिण की ओर मुंह करके खड़े हो जाएं। गुड़ को अपने दांतों से दो हिस्सों में काट दीजिए। गुड़ के दोनों हिस्सों को वहीं चौराहे पर फेंक दें और वापस आ जाएं। ये उपाय आप किसी भी मंगलवार करें, आपको अवश्य ही लाभ होगा। अगर आपका पैसा कहीं फंस गया है और वो वापस नहीं मिल रहा है, किसी को उधार दिया है या कहीं से आपने पैसा अपना वापस लेना है और वो आपको मिल नहीं रहा है, उसके लिए ये अचूक उपाय कीजिए। यदि आपकी रकम कहीं फंस गई है और पैसे वापस नहीं मिल रहे हैं तो आप रोज़ सुबह नहाने के पश्चात सूरज को जल अर्पण करें। उस जल में 11 बीज लाल मिर्च के डाल दें तथा सूर्य भगवान से पैसे वापसी की प्रार्थना करें। इसके बाद ही ओम आदित्याय नमः का जाप करें। कई बार ऐसा होता है कि हम नौकरी करते होते हैं और छूट जाती है हमारी बार बार, या लगती भी है तो वहाँ के लोग आपको परेशान करते हैं, तो उसके लिए बहुत ही अचूक टोटका है जिसको कर कर आप नौकरी के परेशानी से छुटकारा पा सकते हैं। नौकरी में आई समस्याओं को दूर कर सकते हैं। हर मंगलवार को बादाम का प्रसाद लेकर मंदिर में चढ़ाकर लड़कियों में बांटें। ऐसा आप 4 मंगलवार करें। नौकर ना टिके या परेशान करे तो उसके लिए भी आपको ये सब करना है। बदाना मतलब मीठी बूंदी को आप प्रसाद लेकर मंदिर में चढ़ाकर लड़कियों को बांट दें हर मंगलवार को। दोस्तों, अगर आपका बनता हुआ काम बिगड़ रहा है, लाभ नहीं हो रहा है, कोई भी परेशानी हो तो आपने ये उपाय करना है। ये बहुत ही सिद्ध उपाय है। हर मंगलवार को हनुमान जी के चरणों में बदाना, मीठी बूंदी जिसको कहते हैं, चढ़ाकर उसी प्रसाद को मंदिर के बाहर गरीबों में बांट दे। बनता काम बिगड़ता हो बनता काम बिगड़ता हो तो लाभ हो रहा हो या कोई परेशानी हो तो इस उपाय को अवश्य अपनाएँ। यदि आपको नौकरी दिलाने में दिक्कत आ रही हो तो इस उपाय को आप करके देखिए। अगर आपको नौकरी नहीं मिल रही है लाख कोशिशों के बाद भी तो कुएँ में दूध डालें, उस कुएँ में पानी होना चाहिए। काला कंबल किसी गरीब को दान करें। मुखी छः मुखी रुद्राक्ष की माला 108 मनकों वाली माला धारण करें, जिससे हर मनके के बाद चांदी के टुकड़े पिरोए हों। यदि आपको वह नौकरी मिलने में दिक्कत आ रही हो तो ये उपाय अवश्य करें। कार्यस्थल और धन, घर में धन की वर्षा के लिए आपने इस उपाय को करना है, जिसको करके आप अवश्य ही इसका लाभ उठा सकते हैं। इसके लिए आप अपने घर, दुकान या शोरूम में अलंकारिक फव्वारा रखें या एक मछली घर जिसमें आठ सुनहरी व एक काली मछली हो। इससे उत्तर या उत्तर पूर्व की ओर रखें। यदि कोई मछली मर जाए तो उसको निकालकर दूसरी मछली को आप उसमें रख सकते हैं। इससे धन की वर्षा होगी आपके कार्यस्थल और घर के अंदर। अगर आपका प्रमोशन नहीं हो रहा है तो उसके लिए यह अचूक उपाय करें। गुरुवार को किसी मंदिर में पीली वस्तुएँ जैसे खाद्य पदार्थ, फल, कपड़े इत्यादि का दान करें। हर सुबह नंगे पैर घास पर चलें। अगर आपका प्रमोशन नहीं हो रहा है तो इन उपाय को ज़रूर करके देखिए। परेशानी अगर है बहुत ज़्यादा, उससे मुक्ति नहीं मिल रही है आपको परेशानी से, तो आपको ये उपाय करना चाहिए। आजकल हर आदमी किसी न किसी कारण से परेशान है। कारण कोई भी हो, आप एक तांबे के पात्र में जल भरकर उसमें थोड़ा सा लाल चंदन मिला लें। उस पात्र को सिराने रखकर रात को सोते वक्त सोने से पहले उसको सिराने रखें और फिर सो जाएँ। प्रातःकाल उस जल को तुलसी के पौधे में चढ़ा दें। धीरे धीरे आपकी सभी परेशानियाँ दूर होती चली जाएँगी। अगर किसी स्त्री का पति कहना नहीं मानता हो और वो हर बार उसकी नकारता हो तो पति को वश में करने के लिए आपको ये उपाय करना चाहिए। यह प्रयोग शुक्ल पक्ष में करना चाहिए। एक पान का पत्ता लें, उस पर चंदन और केसर का पाउडर मिलाकर रखें। फिर दुर्गा माता जी की फ़ोटो के सामने बैठकर दुर्गा स्तुति में से चंडी स्तोत्र का पाठ तैंतालीस दिन तक करें। पाठ करने के बाद चंदन और केसर का टीका अवश्य लगाएँ, आपको अवश्य ही लाभ होगा। दोस्तों, ये वीडियो यहीं तक है। अगर पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें ताकि इसी तरह की आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन समय-समय पर आपको मिलती रहे। धन्यवाद।